So hey guys, welcome back to the channel the Bitcoin Burner. So आज की वीडियो में हम बात करेंगे ओवरऑल cryptocurrency मार्केट के बारे में, जानेंगे क्या रीजंस रह रहे हैं कि मार्केट रेड्स में है एंड कौन सी कौन सी नई न्यूज़ निकल के आई है एंड अपडेट्स जो आने वाले दिनों में मार्केट पे इंपैक्ट डाल सकती है या इंपैक्ट डाल रही हैं। प्लस कल वीकेंड्स है तो हमने पिछले कुछ वीकेंड से देखा है कि मार्केट क्रैश होती है या डिप आता है, तो देखेंगे क्या हो सकता है मार्केट में। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, कोशिश करें कि वीडियो को पूरा देखें और एंड तक देखें। एंड येस, वीडियो को लाइक करना जरूर लाइक करना ना भूलें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें अगर आपको कंटेंट पसंद आए तो। सो टाइम नहीं वेस्ट करते, सीधा शुरू करते हैं। सो, कब से आप देख सकते हैं cryptocurrency मार्केट क्या है, bitcoin thirty two thousand two hundred पे पहुंच गया है, ethereum एटीन हंड्रेड पे है, B N B two eighty three, A D A one point two five. कई बहुत सारे ऑल्ट्स हैं जो बहुत अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, जिनकी मैं थोड़ी बात भी करूंगा इस वीडियो में। एंड अगर मैं ओवरऑल cryptocurrency मार्केट की बात करूँ तो आप देख सकते हो जो वैल्यू है one point three one trillion dollars पे हो गई है, जो कि four point five nine percent से डाउन है। पहले टॉप गेनर्स और लूजर्स की बात कर लेते हैं। तो, तो टॉप गेनर में हमको देखने को मिलता है क्वांट कॉइन्स, सीलो और shiba inu. Shiba inu के बारे में आप सबको पता है shiba inu का क्या सीन हुआ है। इलॉन मस्क सर ने ट्वीट कर दिया था, my Shiba Inu will be named Floki. उन्होंने shiba inu, उन्होंने कोई डॉग अडॉप्ट किया होगा shiba inu ब्रीड वाला और उसका नाम फ्लॉकी रख दिया। एंड उसके बाद हमको जो मार्केट में एक स्पाइक देखने को मिली कमाल की थी। एंड मोस्ट प्रॉब्ली मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में इसके बारे में मेंशन किया था एंड मैंने वहाँ पे स्क्रीनशॉट भेज दिया था एज सून एज पॉसिबल जितना मेरे को देख पाए। एंड मैंने आपको बोला था कि अगर आप लोग एग्जिट कर सकते हो तो एग्जिट कर जाओ। देख सकते हो जैसे मैंने मार्क की थी zero point zero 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 eight four one and यहाँ पे आके मार्केट से एकदम ये आप देख सकते हो विक इसको तोड़ने की कोशिश की बट यहाँ से नीचे आ गई। एंड अब जो है ट्रेड कर रहा है near about zero point double zero double zero zero seven two three पे। एंड अब हमको देखना पड़ेगा कि कैसे अगर मार्केट नीचे जाती है तो देखो आपको इसमें अच्छा खासा डिप देखने को मिल सकता है, क्योंकि आपको सब पता है bitcoin हमारा हेड है एंड bitcoin अगर नीचे जाएगा तो हमको ऑल्ट्स की जो है वो सारे नीचे जाते हुए दिखेंगे। सो, आपको मैं बोल रहा हूँ अगर आप shiba inu में इन्वेस्टेड हो और अगर आप एग्जिट करना चाहते हो तो आप एग्जिट कर सकते हो अगर आप प्रॉफिट्स में हो, नहीं तो एज सच आप अपने रिस्क पे ट्रेड कर रहे हो इस पर। एंड अगर मैं अगली न्यूज़ की बात करूँ तो अगली न्यूज़ निकल के आ रही है dogecoin है, उसका नेम रिकग्निशन है और टेन टाइम स्ट्रॉन्गर है एक्स आर पी से इन यू एस। मतलब कि जो dogecoin है उसको लोग ज़्यादा पहचानते हैं टेन टाइम ज़्यादा किससे, एक्स आर पी से अमेरिका में। तो इससे आप देख सकते हो कितना ज़्यादा जो है लेवल ऑफ इंटरेस्ट है dogecoin का। एंड अगर देखो एक सर्वे हुआ था जिसमें bitcoin waste most well known है और उसके बाद dogecoin followed by dogecoin है, जिसमें bitcoin को सेवेंटी थ्री परसेंट लोग जानते हैं। उसके बाद dogecoin dogecoin को लोग ज़्यादा जानते हैं ethereum से, Litecoin, Tether, Binance coin, X R P, Polkadot, तो आप कार्डेनो सिर्फ टू परसेंट है और dogecoin आप देख सकते हो दस गुना से भी ज़्यादा। तो dogecoin का इंटरेस्ट इसी करके ज़्यादा है एंड इलॉन मस्क रीज़न है जिसके करके जो dogecoin है उसका इंटरेस्ट इतना ज़्यादा जाए। और इलॉन मस्क की एक रीज़न है जिसके करके ऑल ओवर the globe में जो cryptocurrency है उसका एक ट्रेंड भी ज़्यादा स्टार्ट हुआ है। सो ये एक रिपोर्ट निकल के आ रही है।
अगली न्यूज़ की बात करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसमें bitcoin है वो एग्रेसिवली एक्यूमुलेट हो रहा है। स्ट्रॉन्ग हैंड्स उसको एनालिस्ट ने बोला है, स्ट्रॉन्ग हैंड्स मतलब कि बेसिकली वेल्स और जो ज़्यादा bitcoin एक्यूमुलेट कर रहे हैं वो bitcoin को एक्यूमुलेट कर रहे हैं। पार्ट्स में मैंने आपको पुरानी वीडियोस में कैसे बताया था कि जब जो लोग जो हम जैसे हम हैं, जब हम सेल करते हैं bitcoin को तो जो इंस्टीट्यूशंस है वो बाय करते हैं। इंस्टीट्यूशंस का काम क्या है, वो लोग मार्केट में हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार डॉलर दे के एक फड आर्टिकल फैला देंगे। उससे हम लोग जो लॉन्ग टर्म होल्डर्स हैं या जो शॉर्ट टर्म मिड होल्डर्स हैं वो लोग सेल कर देते हैं और जो मार्केट है वो गिर जाता है। एंड इसी दौरान जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो लोग अपनी बाइंग करते हैं और मार्केट में अपनी जो bitcoin को एक्यूमुलेशन ज़्यादा कर लेते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है किसी भी फड आर्टिकल पे आप मतलब ज़्यादा ट्रस्ट मत करें एंड जो अपनी होल्डिंग्स हैं उनको संभाल के एंड बिल्कुल तरीके से सेल एंड बाय और सेल करें, प्लस अपने स्टॉप लॉसेस मेंटेन करके चलें। अगली न्यूज़ निकल के आ रही है, आज की सबसे बड़ी न्यूज़ मैं इसको मानूंगा कि जैक डॉर्सी और एलॉन मस्क एक bitcoin जो है कॉन्फ्रेंस टाइप कह सकते हो या कोई मीटिंग है, उसमें एक ह्यूज डील बना रहे हैं crypto market में। तो इनके कुछ सीरीज़ ऑफ ट्वीट शेयर हुए थे, हो सकता है मैं आपको दिखाता हूँ। चलते हैं एलॉन मस्क के रिप्लाईज पे, एक सेकंड रिफ्रेश मार लेते हैं। एंड अगर मैं नीचे जा रहा हूँ तो हो जा भैया लोड। तो देख सकते हैं आप एलॉन मस्क आज इनका यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है इन्होंने ट्वीट्स अपने शेयर किए थे, जिसमें से इन्होंने बोला कि ये देख सकते हैं जैक हैं, उन्होंने बी वर्ल्ड नाम की एक कॉन्फ्रेंस टाइप है और उसके नीचे काफ़ी ज़्यादा उन्होंने ट्वीट्स किए हैं एंड उन्होंने एग्री किया कि हम इस कॉन्फ्रेंस में कुछ या कहते हैं इस कम्युनिटी में पार्ट लेंगे और टॉक करेंगे। तो ये काफ़ी बड़ा एक मूव हो सकता है bitcoin के लिए, क्योंकि आप सबको पता है जैक डॉर्सी पहले बहुत अगेंस्ट थे एलॉन मस्क के कि वो bitcoin मैनिपुलेशन कर रहे हैं, और जो जैक है वो हमेशा से bitcoin के फेवर में बहुत ज़्यादा है। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है। भले ही हम सबको पता है कि जो जैक डॉर्सी है वो bitcoin को बहुत सपोर्ट करता है, एलॉन मस्क हैं वो crypto करेंसी डील्स में लगे ही रहते हैं, बट स्टिल एक बात है, ये सारी डील्स लीड करती हैं मैनिपुलेशन से। मार्केट मैनिपुलेशन बहुत ज़्यादा हो रही है आपको। सो आप सबको अवेयर है, किसी भी न्यूज़ बेस पे आप लोग अपनी ट्रेड्स ना करें, न्यूज़ को रेफरेंस के लिए ज़रूर रखें एंड येस न्यूज़ को अप टू डेट रहें। एंड मैं आपको कोशिश करता हूँ सारी न्यूज़ दूँ और अपने टेलीग्राम चैनल में भी देने की कोशिश करता हूँ, तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कमेंट में मैं पिन कर दूंगा एंड वहाँ से ज़रूर आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगली न्यूज़ की बात करूँ, सेम है, एलॉन मस्क एग्री किया ट्विटर सी ई ओ से जैक डॉर्सी एक bitcoin इवेंट के लिए एंड let's see ये क्या निकल के आता है, इसके बारे में आपको अपडेट ज़रूर देता रहूँगा। बट येस, अगर ये कोई अच्छा अपडेट रहा या इन्होंने कुछ अच्छा करने की कोशिश की तो ये हमारे bitcoin कम्युनिटी के लिए और crypto कम्युनिटी के लिए ओवरऑल the world बहुत पॉजिटिव न्यूज़ रहेगी। बाकी आप सबको पता है बिट जो है एलॉन मस्क वो मैनिपुलेटिव बहुत ज़्यादा हो चुके हैं आजकल crypto market में, तो मैं आपको यही ज़रूर बोलूँगा बी अवेयर और अपने स्टॉप लॉसेस मेंटेन ज़रूर करके रखें।
अगली न्यूज़ की बात करूँ तो ये बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है कि एल सल्वाडोर ने थर्टी डॉलर्स का bitcoin अपने सारे सिटीजन्स को देना है ताकि वो bitcoin में इंडल्ज हों और bitcoin को एज ए करेंसी यूज़ करना शुरू कर चुके हैं। प्लस उन्होंने ये भी बोला कि वो all over the El Salvador पंद्रह सौ नए bitcoin ए टी एम्स को इंप्लीमेंट करेंगे, जो कि एक बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। प्लस ये एक आप सबको पता है अडॉप्शन की तरफ और ज़्यादा लेके जा रही है। एंड मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, एल सल्वाडोर ने सिर्फ दो उनके लीगल टेंडर हैं, एक bitcoin और एक यू एस डी। उन्होंने किसी भी ऑल्ट कॉइन को एज ए लीगल टेंडर नहीं लिया है, तो ये आप ज़रूर याद रखें। बाकी bitcoin हमारा हेड है एंड जब उसकी implementation all over the world हो रही है तो एक बहुत पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ रही है। अगली न्यूज़ की बात करूँ तो एस ई सी ने रॉबिनहुड का I P O delay कर दिया crypto टाइज के, रिपोर्ट निकल के आ रही है। तो रॉबिनहुड आपको पता है ट्रेडिंग ऐप बहुत ज़्यादा फेमस है। रॉबिनहुड का आपको ज़्यादा नाम तो उससे पता होगा, क्या बोलते हैं अपने shiba inu से, क्योंकि हमेशा बात होती रहती है कि हम shiba inu रॉबिनहुड पे लिस्ट होगा तो बहुत ज़्यादा उसकी प्राइस ऊपर हो जाएगी। तो जो उसका I P O है वो डिले हो गया crypto प्राइस से, तो रिपोर्ट निकल के आ रही है। एस ई सी ने बोला कि आप जो crypto में ट्रेडिंग वगैरह करते हैं, crypto बिजनेसेस करते हैं, उसके करके हम आपको अभी ऑन होल्ड रख रहे हैं एंड डिले करवा दिया है उनका जो है पब्लिक I P O. सो ये एक न्यूज़ निकल के आ रही है। अगली न्यूज़ निकल के आ रही है तो निकल के आ रहा है कि क्या आप कब एक्सपेक्ट कर सकते हैं sudden sudden shift X R P के प्राइस में। तो एक्स आर पी के प्राइस में देखो यार, मैं आपको बताता हूँ जो और चीज़ निकल के आई है, जो एक्स आर पी और बी टी सी का पेयर है वो बिलो सपोर्ट है और फंडामेंटल्स पे अगर हम कहें थोड़ा सा इस टाइम थोड़ा सा बियरिश मोड में होकर चलना है। मैंने आपको बताया मार्केट में बियरिश होकर चलना है, बट स्टिल एक्स आर पी बहुत इंपॉर्टेंट कॉइन है एंड बहुत आगे आपको बहुत ऊपर जाता हुआ दिखेगा। तो मैं आपको ज़रूर बोलता हूँ कि एक्स आर पी नोट करके रखो, आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा सकता है। Again not a financial advice. Plus bitcoin का ऊपर जाना और bitcoin की स्टेबिलिटी मार्केट में बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगी। प्लस मैं आपको ये बता दूँ, मैं bitcoin को लेकर अभी बेयरिश हूँ। जब तक bitcoin thirty seven thousand four hundred का लेवल ब्रेक नहीं कर देता एंड उसके ऊपर सपोर्ट कंफर्म नहीं करता फोर आवर चार्ट में, मैं अभी बेयरिश ही रहूँगा bitcoin को लेके। तो ये निकल के आ रही है एक ये एक्स आर पी की न्यूज़। अगली न्यूज़ की बात करूँ तो बिटफिनेक्स में सिग्निफिकेंट स्पाइक है बी टी सी शॉर्ट्स पे, और क्या है ये लॉन इफेक्ट है या C M E option expiry impact है। तो C M E option expiry मैंने आपको पहले बताया कि सी एम ई का ये जो bitcoin है फ्यूचर्स ट्रेडिंग जो डेरिवेटिव्स होते हैं उनकी जो कॉन्ट्रैक्ट क्लोजिंग आज है ट्वेंटी फिफ्थ जून को, मंथली और क्वार्टरली दोनों की। एंड सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरे को इस चीज़ में लगी कि इस चीज़ का कोई भी क्लियर टाइमिंग मेंशन नहीं है। मैंने बहुत सारे आर्टिकल्स देखे, मैंने Binance को पूरा छान मारा, मैंने सी एम ई की वेबसाइट को पूरा छान मारा, बट वो कोई भी ऐसा कोई सिग्निफिकेंट टाइम नहीं मेरे को मिल पा रहा कि जब ये कॉन्ट्रैक्ट्स की एक्सपायरी होगी। आइदर ये तो एक्सपायर हो चुके हैं और इसका मार्केट, क्योंकि इन जब ये एक्सपायर होते हैं for a short period of time हमको मार्केट में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है और एक नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलता है, जहाँ पे एक, एक हल्का सा सेलिंग प्रेशर बनता है bitcoin पे और बाकी ऑल्ट्स भी आपको नीचे ज़्यादा दिखेंगे। तो ये एक ज़रूर चीज़ है। तो उन्होंने बोला है कि जो है बिटफिनेक्स पे काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट्स की एंट्री हुई है, तो लोग कह रहे हैं कि bitcoin नीचे जाएगा।
अब अब I don't know ये मार्केट मैनिपुलेशन है या कैसे सीन ले रहे हैं, क्योंकि आप सबको पता है एलॉन मस्क को हमने आजकल देखा जितनी भी पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है उसका कोई ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है, बट जितनी नेगेटिव न्यूज़ आ रही है मार्केट में वो bitcoin का प्राइस और ज़्यादा नेगेटिव लेके जा रही है। सो let's see कि अब हम अब कल सैटरडे संडे आ रहा है, क्या हम एक और बेयरिश वीकेंड की तरफ बढ़ रहे हैं या इस टाइम मार्केट अपने आप को स्टेबिलिटी लेके आ सकती है, क्योंकि लास्ट जो हमने लोज देखे हैं वो हमने bitcoin को ट्वेंटी एट के पे जाते हुए देखा ट्वेंटी सेकेंड जून को। एंड let's see ये कैसे निकल के आता है। बाकी मैं आपको अपडेट्स देता रहूँगा। अगेन अगर आप फ्लैश क्रैशेस पे बाय करना चाहते हैं, सो कई बार फ्लैश क्रैश होता है और हम लोग अलर्ट नहीं रहते, तो आप lower time lower down side पे आप बाइंग ऑर्डर लगा सकते हैं जिस वैल्यू पे आप समझते हैं कि कॉइन जाना चाहते हैं अपने टी ए के अकॉर्डिंगली। सो वो एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। अगली न्यूज़ की बात करें तो bitcoin sheds two point five K amid warnings of a repeat B T C price dip. तो एक और वार्निंग आई थी जिसमें बी टी सी का प्राइस डिप के बारे में बताया था और उसमें टू पॉइंट फाइव के हमको नीचे जाते हुए दिखा। एंड कई कह रहे हैं कि bitcoin फिर से थर्टी थाउजेंड को रीटेस्ट कर सकता है एंड निकल के आ रहा है कि बी टी सी का बाई इंटरेस्ट है अभी भी रिमेन्स में है। एंड क्योंकि हम सबको पता है एल सल्वाडोर एक तरह का एयर ड्रॉप कर रहा है सारे अपने सिटीजन्स को। सो ये एक न्यूज़ जरूर निकल के आ रही है। सो मैं आपको ज़रूर कहूँगा इस चीज़ को नोट करके रखें एंड इसको एज ए रेफरेंस ज़रूर ट्रीट करें। बाकी यही था सारा मेजर अपडेट। अगर मैं bitcoin के बारे में बात करूँ तो bitcoin इस टाइम अपना थर्टी टू थाउजेंड को, अगर थर्टी टू थाउजेंड का जो सपोर्ट लेवल अगर ये इसको ब्रेक कर देता है, इसने अपना थर्टी टू थाउजेंड का ये जो था thirty two thousand three hundred fifty one से फोर एट्टी वाला जो है ये काफ़ी क्रूशियल सपोर्ट लेवल उसको ब्रेक कर दिया। अगर ये फिर से थर्टी थर्टी थाउजेंड टेस्ट करता है, यहाँ से जंप देखने को मिलता है तो अच्छा है, बट अगर ये फिर से नीचे जाता है तो हमको ट्वेंटी नाइन के बाद ट्वेंटी एट थाउजेंड फिर से रीटेस्ट होता हुआ दिख सकता है। So I am kind of bearish and ये एक अपॉर्चुनिटी भी लेके आता है, बाइंग अपॉर्चुनिटी, तो आप सब ज़रूर नोट करके रखें। मैटिक की बात करूँ, मैटिक भी नीचे जाता हुआ देख सकता है और हो सकता है मैटिक आपको वन पॉइंट ज़ीरो टू या अगर और डिप नीचे जाती है तो ज़ीरो पॉइंट नाइन फोर पे ट्रेड करता हुआ देख सकता है, ज़ीरो पॉइंट नाइन थ्री पे भी। पॉइंट्स नोट करके ज़रूर रखें। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स की बात कर रहा हूँ मैं, again not a financial advice. A D A की बात करूँ तो ए डी ए जो अपना सपोर्ट लेवल है जो इसने ऊपर गया था वन आवर चार्ट में कंफर्म किया था, उस पर zero point one two zero point two four seven पे वापस रीटेस्ट किया इसने, नीचे आ सकता है, वैल्यू हमको जाती हुई दिख सकती है वन पॉइंट ज़ीरो फोर से लेके zero point nine zero point nine तक भी जाती हुई दिख सकती है, तो लेवल्स को नोट करके रखें। dogecoin एज अगर आप मीम करेंसी माने तो मैं ये मानता हूँ कि dogecoin शायद मीम करेंसी से ज़्यादा हो सकती है एक टाइम पे आने पे, अगर इस पर अच्छे तरह से अपडेट्स इंप्लीमेंट किए जाएँ तो। dogecoin अगर आपको नीचे आता दिख सकता है, अगर आप इसको ज़ीरो पॉइंट वन फाइव से लेकर ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो के बीच में इसको बाय करते हैं तो ये आपको शायद शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट्स देने के लिए ज़्यादा एक अच्छी करेंसी हो सकती है। Again not a financial advice, अपने आप सबको अपना टी ए भी करना है और मैनेज करनी है चीज़ें। बाकी यही था सारा मेरा अपडेट crypto मार्केट के बारे में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो कर दो लाइक, शेयर अपने दोस्तों के साथ और उनको बताओ कि मार्केट का क्या सीन चल रहा है एंड क्या होने वाला है आगे। एंड बाकी चाहे वीडियो पसंद आई है, चैनल पे नए आए हो, पहली बार आए हो तो चैनल पे आओ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो और बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ और अपडेट सबसे पहले पता चले। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सी या।